भिंडी एक ऐसी सब्जी है जिसे हर कोई खाना पसंद करता है। इसे जिस तरीके से बनाया जाए स्वाद कम नहीं होता है। यह सिर्फ स्वाद में ही लाजवाब नहीं बल्कि सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद है। इसमें calcium, zinc, vitamin A, vitamin C जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर की कई समस्याओं को दूर करने में कारगर है। सिर्फ भिंडी ही नहीं बल्कि इसका पानी भी सेहत के लिए रामबाण है। पटना के मशहूर आयुर्वेदिक चिकित्सक डॉक्टर आशुतोष कुमार के अनुसार अपने पोषक तत्वों के कारण भिंडी का हर एक हिस्सा सेहत के नज़रिए से फायदेमंद है। सब्जी के अलावा इसका पानी पीना भी सेहत के लिए रामबाण है।
बिहार में भिंडी का प्रयोग सब्ज़ी के तौर पर बहुत बहुतायत रूप से यूज़ होता है यहाँ पर। हम लोग प्रयोग में करते हैं, भिंडी का भुजिया हो या सब्ज़ी हो। परंतु इसका आयुर्वेद में भी काफ़ी उपयोग है भिंडी का, इसका मेडिसिनल वैल्यू भी बहुत है। भिंडी को ऐसे अंग्रेज़ी में हम लोग इसको Lady finger बोलते हैं। बॉटनिकल नेम में है एवेलस मोचस एस्कुलेटस फैमिली से ही आता है, मालवेसी फैमिली इसका है। और भिंडी का खेती यहाँ पर बिहार में काफ़ी होता है और शहर और गाँव में है, सब जगह पसंद करते हैं, बच्चे भी पसंद करते हैं, बड़े भी पसंद करते हैं भिंडी का। भिंडी में रासायनिक तत्व के तौर पर भिंडी में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और खनिज लवण भी काफ़ी मिलता है इसमें, जैसे कैल्शियम है, फास्फोरस है, इसके अलावा विटामिन-ए भी है, विटामिन बी भी मिलता है इसमें, vitamin-C भी उपलब्ध है और रिबोफ्लाविन भी इसमें पाया जाता है। इस तरह का भिंडी का प्रयोग जो है ये कई बीमारियों में काफ़ी लाभकारी है, जैसे मधुमेह में, आँखों के लिए है, पेट के लिए काफ़ी लाभकारी है और यह एंटीऑक्सीडेंट के तौर पर भी काम करता है और कार्डियक प्रॉब्लम के लिए भी पसंद करते हैं लोग इसको, हृदय रोग के लिए भी बताया जाता है, काफ़ी सौम्य है। और भिंडी में फाइबर और प्रोटीन काफ़ी होता है जो वसा के बांधने में काम आता है, फैट को, और डाइट में जो फैट है इसका अब्जॉर्प्शन को वो रोकता है, जिससे शरीर का वज़न कम करने में भी लाभ मिलता है इसमें है। और भिंडी का सेवन जो है मधुमेह के रोगियों को, डायबिटीज़ वाले पेशेंट को काफ़ी लाभकारी है। मधुमेह जो है वो मेटाबॉलिज्म रोगों का ही एक समूह है, जो हाई ब्लड प्रेशर या फिर इंसुलिन कम बनता है, उनको उत्पादन को ही रोकता है यह। और ब्लड sugar को मैनेज करने के लिए इंसुलिन में रात में भिंडी को काट करके हम लोग पानी में डाल सकते हैं उसको, सुबह में उसको मसल करके छान के और जो लसलसा पदार्थ है उसको निकाल कर पानी में मिला के उसको पिया जा सकता है। सुबह खाली पेट में भी काफ़ी लाभकारी है, बाद में कभी भी लिया जा सकता है। इस तरह से भिंडी का प्रयोग जो है काफ़ी लाभकारी है और उपयोगी है। पानी का भी महत्व है उसमें, उसका लसलसापन जो पानी में आ जाता है तो इसमें कई में है, कई वो मधुमेह में भी काम करता है और पुरुष रोगों में धातु का जो क्षय होता है उसमें भी उसको लाभ देखा गया है उसमें।
पटना से local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।